जैसा कि आप लोग को पता है कि section 144 कश्मीर के बहुत सारे जिले में लगाया गिया है तो आज इसके लिए जागरुपता फैलाने के लिए अवैरनेस फैलाने के लिए मैं आप लोग के थ्रूप जन्ता से बात करना चाहती हूँ कि ऐसे बहुत सारे groups होते हैं social media network पे जिसमें कि terrorist को, terrorism को glorify किया जाता है जिसमें लोगों को आम जनता को डराया जाता है, मुखबीर बोला जाता है या फिर ऐसे मेडिया पे ग्रूप्स जिसमें हेटेर फिलाया जाता है, इल्विल फिलाया जाता है हम जाने या अन जाने में ऐसे ग्रूप के मेंबर बनते हैं तो जो भी बच्चे ऐसे ग्रूप के मेंबर्स हैं, और जाने अन जाने में बहुत सारे ऐसे पोस्टर्स, या फिर ऐसे न्यूस को आगे शेर करते हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने आगे वाले गुरूप में, वो ना करें, अगर ऐसा करने पर पुलिस को पता चलता है तो आपके खिलाफ legal action लिया जा सकता है और guardian से, parents से मेरी ये request है कि वो अपने बच्चों के mobile को देखे और अपने बच्चों के mobile को ये बताएं कि ऐसा act ना करें, ये आप लोग के जागुता फिलाने के लिए ये मैंने सोचा है कि एक बार आपको बताया जाए ताकि आगे से आप आपको ये पता होना चाहिए कि ये चाहे आप knowingly या unknowingly ये काम करते हैं intentionally या unintentionally करते हैं तो आपके खिलाफ legal action लिया जा सकता है यानि cyber crimes जो है वो उसके ज़्यादा से ज़्यादा जो है इसको बंद करने के लिए ये action लिया देग एक अ